सच्ची दोस्ती। राहुल और मोहित दो घनिष्ठ मित्र थे। वे हमेशा साथ खेलते, हंसते और एक दूसरे की मदद करते थे। एक दिन वे जंगल में घूमने गए। अचानक एक बड़ा भालू उनके सामने आ गया। मोहित को बहुत डर लगा और वह जल्दी से पेड़ पर चढ़ गया। लेकिन राहुल पेड़ पर नहीं चढ़ सकता था, इसलिए उसने तुरंत जमीन पर लेटकर सांस रोक ली और मरने का नाटक किया। भालू राहुल के पास आया, उसे सूंघा और सोचा कि वह मर चुका है। भालू ने राहुल को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया और वहां से चला गया। जब भालू चला गया तो मोहित पेड़ से नीचे आया और राहुल से हंसते हुए पूछा, भालू तुम्हारे कान में क्या कह रहा था? राहुल ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, भालू ने कहा कि जो सच्चा दोस्त हो वह मुसीबत के समय कभी साथ नहीं छोड़ता। मोहित को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने राहुल से माफी मांगी। कहानी की सीख: सच्चा दोस्त वही होता है जो मुश्किल समय में आपका साथ नहीं छोड़ता।